Hello दोस्तू My name is Tousif Khalid and आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे खुद का अपना ब्लॉग क्रियेट कर सकते हैं दो चलिए स्टार्ट करते हैं प्लॉक्स क्रेेट करने के लिए सबसे पहले यह जरूरी है कि आपके पास Gmail का एकाउट होनी जाहिए, Gmail E-mail ID होनी चाहिए, ठीक है, Google की email ID होनी चाहिए, अगर आपके पास email ID नहीं है, तो पहले खुद की email create कीजिए मुझे उमीद है कि आपके पास Gmail जरूर होगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ये देखे कि आपका गूगल का home page खुला है ठीक है google.com, google.in ये google.co.in जो भी चीज़ करके आप ये home page आप खोल सकते हैं ठीक है यहाँ पर देखे कि एक box है ठीक है apps box मतलब ये है icon show कर रहा है इसमें आप यहाँ देखे बहुत सारे icons है YouTube है just sorry google class YouTube maps play जो भी चीज़ है तो यहाँ पर ये show नहीं कर रहा है तो ये mode में जाएंगे हम लोग यहाँ देखे आप यहाँ ये blogger तो हम लोग को blog create करना है तो blogger पे हम लोगों ने click किया ठीक है यहाँ से यहाँ ये आपको sign in करना पड़ेगा किसी account से Gmail की account से तो मैं sign in करूंगा करते हैं password enter किया and sign in यहाँ पे अब आपका ये welcome to blogger confirm your profile आप किस profile से आप अपनाई कर सकते हैं या फिर जो आपका Gmail का डाम जो आपका नाम है उससे आप कर सकते हैं या फिर आप कोई personal ये अगर आपको डालना हो name डालना हो कि किस के दरी ये post हो रहा है किसका ये है तो वो for example मैं यहाँ पे डालूंगा ठीक है and continue to blogger देखिए यहाँ पे यह हमारा एक जो main homepage है वो खुल गया तो अब यहाँ पे हमें एक नया अपना ये page ये करना है blog create करना है तो यहाँ पे हम लोग जाएंगे new blogs में new blog में आपके blog का नाम क्या होगा ठीक है तो मैं तो simply दूंगा वही believe for you ठीक है ये आपके blog का जो title होगा वो होगा अब यहाँ पे address है ये important चीज़ है अपके blog का address क्या होगा जो यह address यहाँ पे show कर रहा है blogger.com तो यह चीज़ आपका क्या होगा यह चीज़ आप यहाँ पे खुद से create करेंगे for example believe for you यह available नहीं है sorry तो आप कुछ और alternate कर सकते हैं यह देखे यह आपका available है ठीक है तो यह चीज़ available है यहाँ से आप select कर सकते हैं कौन सा व्यू आपको चाहिए या फिर बाद में हम लोग इस चीज़ की setup कर सकते हैं create blog थोरा time लेख सकता है यह यहाँ पे यह block create हो गया ठीक है अब देखे यहाँ पे हम लोग simply आते हैं यह हमारा block create हो गया believe for you नाम से अब यहाँ पे हम चाहे तो और भी blocks create कर सकते हैं यह आप जितनी चाहिए एक account से जितनी चाहिए उसनी blocks create कर सकते हैं अब यहाँ पे देखे your blog has been created start posting ठीक है यहाँ पे हम लोग post सबसे पहला हम post करके देखते हैं यह देखे यह आपके post का title होगा और यहाँ पे आप जो material डालना चाहते हैं यह तो आपका title है यहाँ पे जो आपका material डाएगा वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तो आप का page है और आप स्वाइब है तो यहाँ पहले यह इसको preview करके आप देख सकते हैं कि आपका post कैसा दिखेगा तो बहुत ज़रूरी है ठीक है यह आपका post जो है ऐसा देखेगा Hello vault यह आपकी heading है और यह आपका material होगा वह ऐसा देखेगा उसके बाद इसको आप प्रिव्यू करके पहले देख सकते हैं उसके बाद पब्लिश कर सकते हैं तो Congratulations आपने अपना first post पब्लिश कर लिया है और आप यह सीख गया है कि कैसे blocks create करते हैं अब देखिए यहां पे बहुत सारे options हैं आप चाहें तो इस blocks आप earning कर सकते हैं Google AdSense के जरीए यहां पिर और भी दूसरी sites है जो advertising site है उसके जरीए आप earning कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले आप देखते हैं अपना blocks को देखते हैं यह कैसा देखता है यह simple है बिल्कुल simple कुछ नहीं है यहां पे आप कई यहां पर देखे हैं और भी बहुत सारी चीज़ है आपको अपने requirement के हिसाप से आपसे यहांपर आप यहां से आप जूसे कर सकते हैं कि किस तरह का आपका blocks दीक्खें टो simply आप कोई सबों जूसकर सकते हैं यहां पर पहले आप देख सकते हैं कि आपका जू से पर यह मैंने किया तो यह मेरे हीरिंक्स ऐゃो, यह मेरेMusik ब्लोक का नाम है, यह यहां पर जो में पॉस्ट किया यह हलोवल्ट इसके बाद यहां पर जो पॉस्ट मटेरियल है यह यह से चाहे तो हम इसको खुछ से कस्टमाईز कर सक्ते हैंojहां फिर अपलाई टो कहीं से download करके अच्छो साइए खुद से create करके यहां से आप इसको upload भी कर सकते हैं ठीक है यहां से upload भी आप कर सकते हैं तो वो चीज़ हम आपको बाद में बताएंगे कि कैसे upload कर सकते हैं यहां पे देखी कुछ settings है आपके blocks का नाम क्या है आप चाहें तो change कर सकते हैं जो आप आप दूसरे account से भी इसको जोड़ सकते हैं बहुत सारी चीज़े यह देख लीजे आप earning क्या है कि पहले तो ऐसा होता था कि adsense जैसे blocks कर सकते हैं जाहें तो उस पर adsense का डाल सकते हैं अब क्या है कि इसकी कुछ limitation है इसकी कुछ conditions है कि इतने post होनी चाहिए grammar के हिसाब से perfect होन जाहें word limit होनी चाहिए मतलब words कितने होनी चाहिए तो जब यह सब सारी चीज़े आपकी हो जाएंगे आपके blocks में हो जाएंगे तब यह आपका adsense यहां पर आपका यह sign up करने का option clear हो जाएगा ठीक है अभी आप यह नहीं कर सकते हैं क्योंग अभी कोई post नहीं है कोई यह न जाहेंगा ठीक है अब यहां आते layout पे layout पे कैसा आपको दिखनी चाहिए यहां पे क्या कुछ मतलब कुछ materials डालने हैं gadgets डालने हैं तो आप यहां पे डाल सकते हैं for example यहां पे हमें कुछ और material डाल के देखना ठीक है for example यह translate वाल चीज़ राइट कॉरनर पे हमें दिखनी च है है तो add कर देते हैं ठीक है by default save कर देते हैं ठीक है अब यहां पे save arrangement कर देते हैं यहां पे तो अभी फिलाल नहीं है किसी तरह का translate वगरा का अब जब हम इस refresh करते हैं तो आप देखेगा कि यह translate का यहां पे अब बार create हो गया ठीक है तो इस तरीके से आप जो चाहें वह आप डाल सकते हैं यहां बहुत सारी चीज़े हैं आप खुद से browse कर सकते हैं यहां फिर सबसे यह चीज़ है कि HTML यहां से select किजिए और HTML language अगर आप जानते हो तो खुद से create कर सकते हैं यहां फिर आपको बहु ये YouTube के लिए videos के लिए ये मतलब sorry ये डालना है तो आप डाल सकते हैं बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपका post शो करेगा जो भी post होगा यहाँ पर वो शो करेगा comments वगरा जो भी कुछ हो states यहाँ पर आपका यह शो करेगा कि कितने लोगों ने देखा कहां के लोगों ने देखा सारी चीज़े आपने जो पोस्ट किया ठीक है तो यहाँ पर देखे कि मेरा जो पोस्ट है उनको लगपक स्वारी यहाँ आते हैं हम लोग इंडिया के 3 लोगों ने और United State के एक लोगों ने देखा है जो कि यहाँ पी मैप भी शो कर रहा है सबसे ज़ादा इंडिया की लोगों ने देखा इस वैसे यह कुस ज़ादा डाक है किस इस से देखा है? किस ब्राउजर से देखा है? यह भी आप देख सकते हैं यहां पर टिक है ओपरेटिंग सिस्टम कौन सा है टिक है विंडोज है क्या है तो यह सारी चीज़े यहां पर आपको मिल जाएंगी settings है new post करना है फिर उसी तरीके से आप कर सकते हैं यहां से आप link insert कर सकते हैं इसमें लिंक में आप जो भी डाल दीजिए display टेक्स्ट कर डिस्प्ले होगा यहां देखिया दिखाते हैं subscribe my channel यह आपको show करेगा ठीक है बागी sorry youtube.com slash यह चूज़ देखिया आप यहां पर जैसे हम क्लिक करते हैं यह क्या है अब यह subscribe my channel ठीक है यह youtube हमारा एक है यह post का जो नाम है ठीक है headlines वो यह हैं और इसके अंदर यह material है अब इसको हम लोग publish करके देखते हैं ठीक है अब यह देखिये youtube subscribe my channel अब इसे जैसे पोस्ट करते हैं पोस्ट कर दिया हमने अब यहां देखते हैं लोग ठीक है तो यह देखिये अब यह तो हमारा यह है ठीक है यह post है उसके बाद इसमें क्या है यह एक link है ना subscribe my channel इसमें हमने link डाल देती अब जैसे इस पर हम लोग click करते हैं यह हमारे channels पर आ जाएंगे ठीक है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं खुद की मतलब खुद आप बना सकते हैं काफी extra changes develop कर सकते हैं तो बहुत सारी चीज़े हैं आप खुद से देखिए आप मुझसे जादा बहतर कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please like कीजिए subscribe कीजिए and share कीजिए and आपको बहुत बहुत शुक्रिया यह वीडियो देखने के लिए मिलते हैं आप से फिर next वीडियो में